हेलो दोस्तों कैसी हैं आप सब आप सबी लोग सीहत मन और बहुत अच्छ होंगे वेल आज जो मैं आपके साथ रेमिडी शेयर करने जारी हूँ यह एक नेशनल हेयर ओयल की रेमिडी है जो की आपके बालों के विकास को और उन्हें सुस्त बनाए रखने में बहुत जादा फायदे मन है सो चले स्टार्ट करती हैं आज किस रेमिडी को बनाना सबसे पहले आपको लोहे की एक कड़ाई लेनी है इसके बाद आपको इसमें एड करना है आवला पाउडर आप चाहें तो यहां पे ड्राई आवला भी यूज कर सकती है तो मैं यहां पे ले रही हूँ लगभग दो चमच आवला पाउडर आवला में विटनन सी की उच्छ मातरा होती है जो कि नैचरल आपके बालों में स्ट्रेटनर का भी काम करती है और नैचरल यह आपके सफेद बालों को काला भी बनाती है प्रीमिचुर ग्रे हैर की समस्य को यह दूर करती है इसके अलावा एक अच्छा हेयर कंडीशनर भी है आवला जो कि बालों को सौफट सिल्की और शाइन देती है आपके बालों में इसके साथ इसमें बहुत सारे मिनरल्स पाए जाते हैं आईरन की उच्छ मातरा इसमें होती है जो कि आपके बालों की छोड आई चमच के करीब काले तिल को एड करना है काला तिल सफेद तिल की अपेक्षा बालों के लिए सबसे जादा अच्छा माना जाता है अगर आपके बाल कम उम्र में जल्दी सफेद होने लगे हैं तो आपको काला तिल अपने डाइट में भी शामिल करना चाहिए और इसका पै ज़रूर आपको बालों में लगाना चाहिए आपको इन्हें धीमी आज पर रोस्ट करना है इन्हें आपको तब तक रोस्ट करना है जब तक इसका कलर पूरी तरीके से चेंज ना हो जाए आज को बिलकुल भी हाई नहीं रखना है अदर वाइस ये जल जाएंगे तो हमें रोस करना है ना कि जलाना है तो धीमी आज पर आपको इसे भूनना है काले तिल में ओमेगा 3 और ओमेगा 6 फैटी एसिट्स की हाई मातरा होती है जो की बालों की ड्राइनेस को दूर करके मौश्चर को लॉक करती है बालों की चमक को बढ़ाती है काले तिल में अच्छी मातरा में विटमिन्स, मिनरल, कॉपर, मैकनीज, कैलशियम, आईरन, विटमिन, बीवन और अमीनो एसिट पाया जाता है जो की सफेद बालों को काला बनाने में हेल्प करते हैं और बालों की नरिशिंग भी करती है तो काला तिल बहुत ही जादा अच्छा माना चाता है प्रीमिचर ग्रे हेर के लिए या फिर आपके बाल सफेद हो रहे हूं बरती उम्र में भी अगर आप काले तिल का इस्तमाल करते हैं अपने बालों के लिए तो आपको इसके बहुत जादा अच्छे फाइदे मिलेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसका कलर चेंज होने लगा है और ये बिलकुल ही अपने पूरे कलर में आच्छुका है यानि कि बहुत अच्छे से रोस्त हो गया है गैस के फ्लेम को बंद कर देना है और इसे बिलकुल थंड़ा होने के लिए छोड़ें जब यह अच्छे से ठंडा हो जाए तब आपको इसे mixi में पीसना है और चानना जरूर है ताकि यह बिलकुल fine powder में ready हो जाए तो मैं यहाँ पे इसे छोड़ रही हूँ बिलकुल ठंडा होने के लिए सो गैस यहाँ पे ठंडा होने के बाद आवला प्लस काली तिल को mixi में अच्छे से grind कर लिया और इसे sieve भी कर लिया ताकि बिलकुल fine powder हमें यहाँ पे मिले अब बढ़ते हैं इसका preparation करने के लिए कि इसे कैसे बनाना है किन चीजों के साथ मिला करके और बालों में किस तरीके से इसे लगाना है तो इसके लिए आपको यहाँ पे एक बोल की जरुरत होगी इसके बाद आपको एक चम्मच आमला प्लस काले तिल का जो powder है उसे add कर देना है इस बोल में इसके साथ आपको यहाँ पे add करना है coconut oil coconut oil की मात्रा आपको इतनी रखनी है कि यह जो powders है वो अच्छे से oil में mix हो जाए आप चाहें तो इसमें जैतून का तेल तिल का तेल या फिर सरसो का तेल भी मिला सकती हैं इन्हें अच्छे से mix कर ले चुकि आवला प्लस तिल को मैंने बहुत ही अच्छे से fine powder तयार किया है तो इसे चानने की आपको दुबारा जरूत नहीं पड़ेगी आपको इसे as it is ऐसे ही apply करना है अपने बालों में आपको इसे साफ सुत्रे बालों में इस्तमाल करना है आपके बालों में पहले से oiling ना की हुई हो और ना ही आपके बाल गंदे हो आपको इस oil को cotton की help से या किसी drop की help से dropper की help से या फिर किसी brush की help से या finger की help से अपने scalp में apply करना है बालों की जड़ों में जरूर से जरूर इसे आपको सबसे पहले लगाना है then आपको अपने बालों में इसे apply करना है इसे लगा करके आपको रात भर के लिए छोड़ देना है यानि कि रात में आपको इसे apply करना है and सो जाना है next morning उठे और shampoo कर ले ऐसा आपको हफ़ते में दो बार करना है ये आपके सफेद बालों को naturally जड़ से काला बनाएगी आमला प्लस काला तिल बालों को naturally प्राक्तिक रूप से काला बनाने में बहुत ज़्यादा help करती है इन नारियल का तेल तो आप सभी जानते हैं कितनी ज़्यादा फाइदे हमारे बालों को देती है नारियल का तेल light weighted भी होता है तासीर में ठंडा भी होता है गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा फाइदी होता है इसके अलावा इसकी smell इसकी जो qualities है वो बालों में पूरी की देखने को मिलती है बाल इससे बहुत ज़्यादा मजबूत बनते हैं आपको इसे हफ़ते में दो बाल लगाना है और विदिन दो हफ़तों के अंदर ही आप बहुत अच्छे इसके रिजल्स देखने को आपको फायदे मिलेंगे अगर आप इसे इस्तमाल करती है इसे male and female कोई भी use कर सकता है इसे बच्चे भी लगा सकते हैं क्योंकि यह 100% natural है तो आशा करती हूँ दोस्तों आज की remedy आपको पसंद आई होगी तो please like कीजेगा and share कीजेगा चली फिर से मिलते हैं एक another new remedy के साथ पक्ते के लिए bye bye take care अपना ध्यान रखे